नमस्कार, मेरा नाम गौरव अग्रवाल है। आप देख रहे हैं अड़ी, क्योंकि हमें है देश की पड़ी। आज सुबह सुबह Congress के नेता दिग्विजय सिंह देश के सामने आए और कहा कि EVM में खोट है, बटन दबता कुछ और है और वोट जाता बीजेपी को है। लेकिन उसी वक्त बंगाल से एक खबर आई कि mamata banerjee अकेले चुनाव लड़ेंगी। सवाल उठ गया कि फिर क्या इंडिया गठबंधन में सहयोगियों को Congress में खोट लगने लगी है? उनको लगता है कि बटन कोई भी दबे वोट Congress की तरफ शिफ्ट हो जाएगा। उधर बिहार में अलग ही चल रहा है, नीतीश कुमार अलग ही फीलर्स दे रहे हैं और नीतीश कुमार ने कर्पूरी ठाकुर के बहाने सीधे सीधे अपने सहयोगी लालू प्रसाद यादव पर निशाना साध दिया परिवारवाद को बयान को लेकर। ये सब चल क्या रहा है, आज इसी पर हम बात करने वाले हैं, क्योंकि EVM में EVM सॉफ्टवेयर की प्रोग्रामिंग में खोट और इंडिया की एकता में Congress की चोट, ये बड़ा एक सवाल यहां पर खड़ा हो गया है और इस पर हम बात करें उससे पहले जरा हम आपको कुछ बयान सुनाने चाहते हैं।
কোনো কথা হয়নি, কালকে আমার কোনো কথা হয়নি এবং আমি প্রস্তাব দিয়েছিলাম, ওরা প্রথম দিনই প্রত্যাখ্যান করেছে। তখন থেকে আমাদের দল সিদ্ধান্ত নিয়েছে আমরা বাংলায় একা চলবো। ইভেন ওরা যে আজ থেকে র্যালি করেছে, আমাদের একবারও as a matter of courtesy আমি ইন্ডিয়ার অ্যালায়েন্স আমাকে একবারও জানিয়েছে দিদি আপনার রাজ্যে যাচ্ছি না, জানায়নি। সুতরাং আমার সাথে কোনো সম্পর্ক নেই বাংলার ব্যাপারে। অল ইন্ডিয়ায় কী করবো না করবো আপনার ইলেকশন ভাববো। আমরা সেকুলার পার্টি, আমরা বিজেপিকে হারানোর জন্য যা করার।
तो ये चुनाव ऐसे लड़ेंगे पीएम मोदी के सामने। दो हज़ार चौदह में मोदी की एंट्री के बाद विपक्ष ने बहुत से पैतरे अपनाए, लेकिन कुछ काम नहीं आया। दो हज़ार उन्नीस में भी करारी हार के बाद यूपीए का इंडिया बना दिया गया, लेकिन बात अब भी बनती नहीं दिख रही है। इंडिया के भीतर विवाद इतने गहराते जा रहे हैं कि पश्चिम बंगाल में mamata banerjee ने अकेले ही चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया है। पंजाब में भगवंत मान ने साफ कह दिया कि तेरह शून्य का फॉर्मूला होगा। वो तो कह रहे हैं कि देश में पंजाब बनेगा हीरो और आम आदमी पार्टी लोकसभा चुनाव में तेरह जीरो, तेरह ही सीटें पंजाब में। बिहार में कर्पूरी ठाकुर के जयंती के कार्यक्रम में नीतीश कुमार ने परिवारवाद पर निशाना साधते हुए कहा कि कुछ लोग परिवारवाद को आगे बढ़ा रहे हैं। अब बताइए, बगल में लालू यादव होते तो क्या हाल होता, जबकि परिवारवादी पार्टी राजद के साथ उनका गठबंधन है। उधर उत्तर प्रदेश में अखिलेश यादव लगातार पीडीए यानी पिछड़ा, दलित और अल्पसंख्यक का राग अलाप रहे हैं। महाराष्ट्र में sharad pawar कह रहे हैं कि जो ममता जी ने कहा है तो कुछ सोच समझ कर ही कहा होगा। और इस पर बात करने के लिए मेरे साथ देखिए कौन कौन है। मेरे साथ शहजाद पूनावाला हैं, बीजेपी के प्रवक्ता, घनश्याम तिवारी हैं, समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता, भास्कर सिन्हा रॉय हैं, राजनीतिक विश्लेषक हैं, टीएमसी को बहुत करीब से समझते हैं, संजय कुमार हैं, चुनाव विश्लेषक हैं, इजिया यादव हैं, आरजेडी के आरजेडी के प्रवक्ता, और तहसीन पूनावाला अभी हमारे साथ थोड़ी देर में ज्वाइन कर रहे हैं। आप सभी का बहुत स्वागत है। लेकिन भाई घनश्याम जी, आज सवाल नहीं है, आज एक सिनारियो है। जब किसी को कहीं जाना नहीं होता है और बड़ा प्रेशर होता है वहां जाने का, तो क्या करता है वो? ट्रेन की टिकट बुक करा लेता है, प्लेन की टिकट बुक करा लेता है, लेकिन मन ही मन फिर कहता है हे भगवान कोहरा हो जाए, हे भगवान कुछ हो जाए, ये प्लेन कैंसिल हो जाए, ये ट्रेन कैंसिल हो जाए, मुझे जाना ना पड़े। तो क्या आज मन ही मन वही हो रहा है? आप लोगों को लग रहा था कि जाएंगे Congress के साथ तो दिक्कत हो जाएगी, कहीं वोट Congress को शिफ्ट ना हो जाए। अब तो इंडिया गठबंधन में दरार आ गई।
नमस्कार गौरव, आपको, दर्शकों को और को पैनलिस्ट को। तीन बातें महत्वपूर्ण हैं। एक, अगर गठबंधन की बात करें तो ये जो एनडीए का गठबंधन है, जब से इंडिया गठबंधन बना है तब से एक ही गठबंधन में दरारें टूट फूट हुई है, वो है एनडीए का गठबंधन। ए I D M के उनको छोड़ के चला गया। आज आप ये यहाँ पे बाकी पैनलिस्ट बता दें कि एनडीए गठबंधन में भारतीय जनता पार्टी का अलायंस पार्टनर स्टेट्स में कौन है जिसका उस पर विश्वास है। तो गठबंधन की बात तो हम अगर हम बात करें तो एनडीए INDIA alliance को एक साथ देखना चाहिए, पहली बात। दूसरी बात कि अगर हम बात करें कि दरारों की, एक होता है दरार होना, एक होता है कि अपने गठबंधन अपने साथियों के पीठ में छुरा घोंपना, चाहे वो पी डी पी हो, चाहे वो शिवसेना हो, चाहे शिरोमणि अकाली दल हो, या आप कोई भी पार्टी चुन लीजिए, चाहे वो नीतीश कुमार जी की पार्टी हो या चिराग पासवान जी की पार्टी हो, ऐसी कोई पार्टी नहीं है जिस जो भारतीय जनता पार्टी के साथ हाथ मिलाए और वो हाथ कट ना जाए, छुरा ना घोपा जाए।
हम्म
तो ये गठबंधन का प्रभाव।
अच्छा।
तीसरी बात, जो जो mamata banerjee जी ने कहा है वो बात स्पष्ट है, चाहे वो पंजाब हो या फिर बंगाल हो, वहां पर अगर सीट शेयरिंग पे में Congress के, के साथ तालमेल नहीं बैठ रहा है तो Congress और आ, उनकी पार्टी का आपसी मामला है।
हम्म
इंडिया गठबंधन मुद्दों का गठबंधन है कि दो हज़ार चौबीस का चुनाव क्या युवाओं के रोजगार पे होना चाहिए, क्या बेटी बचाओ की धमकी जो भारतीय जनता पार्टी ने पूरे देश में दी है उस धमकी के खिलाफ होना चाहिए, क्या लोकतंत्र बचाओ की धमकी जो इन्होंने दी है एक सौ चालीस सांसदों को, को संसद से बाहर फेंक करके, उस पर बस उसी का
हम्म नहीं, बीजेपी पर आएंगे अभी घनश्याम भाई, लेकिन अभी तो इंडिया पर रहते हैं। आपने मुझे एक बड़ा तीसरी जो बात थी आपकी, बड़ी कायदे की बात थी कि पंजाब में जो हो रहा है और आम आदमी पार्टी जो पश्चिम बंगाल में हो रहा है, ये Congress और उनके बीच की बात है। तो इजिया जी, जो नीतीश कुमार ने कहा है परिवारवाद पर जो निशाना साधा, ये किसके किसके बीच की बात है?
बात है। अगर आप मुझसे पूछ रहे हैं।
नहीं, इजिया यादव इजिया यादव जी इजिया यादव जी से पूछा मैंने, आर जे डी के प्रवक्ता।
गौरव जी, हो सकता है अमित जी पे अमित शाह जी पे नीतीश कुमार जी बोल रहे हों। अमित शाह जी के बेटे को ही देखिए, वो बिजनेसमैन थे, आज सचिव बना दिए गए बी सी सी आई का। हो सकता है वो राजनाथ सिंह के बेटे पे बोल रहे हों। आप ऐसा क्यों अनुमान लगा लेते हैं कि वो लालू प्रसाद यादव जी के लिए बोल रहे होंगे? लालू प्रसाद यादव जी तो उनके सहयोगी पार्टी है, बी जे पी उनके खिलाफ में है, तो जाहिर सी बात है वो बी जे पी के उन नेताओं के बारे में बोल रहे होंगे जो अपने परिवार को, अपने बेटे को आगे बढ़ा रहे हैं। इसलिए ऐसी कोई बात नहीं है, बिहार की चिंता आप न करें, आप बी जे पी और बी जे पी के जो गठबंधन अलायंस चुनाव लड़ने वाले हैं उसकी चिंता करें।
नहीं, चिंता तो हमें देश की है मैम, हमें पॉलिटिकल पार्टियों की कोई चिंता है नहीं, देश की चिंता है। अब देश किस पार्टी के हाथ में जाएगा उससे सवाल तो करेंगे ना। बिहार की जनता की चिंता है हमें।
बिल्कुल बिल्कुल गौरव जी, बिल्कुल आपको बिल्कुल
अगर नीतीश कुमार बी जे पी के नेताओं पर बोल रहे हैं तो लालू प्रसाद यादव के घर पर क्यों नहीं बोल रहे होंगे? इसके इसमें क्या उन्होंने बोला कि मैं लालू प्रसाद यादव के बारे में नहीं बोल रहा हूं?
अगर अगर नीतीश कुमार जी को बोलना होता गौरव जी, अगर लालू प्रसाद यादव जी को ही सुनाना होता तो दोनों बिहार में रहते हैं, सुना देते। उन्हें अमित शाह जी को सुनाना था, इसलिए वो इस तरह की बात बोल रहे हैं कि परिवारवाद में लिप्त है। क्या अमित शाह जी के बेटा को बी सी सी आई के सचिव नहीं बनाया गया? इस पे आप क्या टिप्पणी देंगे? इस पे क्या आपकी टिप्पणी देंगे?
नहीं, मैं क्यों होता हूं टिप्पणी देने वाला, ये तो बीजेपी टिप्पणी देगी, मैं क्यों टिप्पणी दूंगा इस पर।
क्या ये परिवारवाद नहीं है? आप राजनाथ सिंह के बेटे को ले लीजिए, वो भी पॉलिटिक्स में है, क्या ये परिवारवाद नहीं है? क्योंकि बीजेपी वाले नीतीश कुमार जी के साथ नहीं है तो जाहिर सी बात है कि वो बीजेपी पे अटैक करेंगे।
फिलहाल तो मुद्दा इंडिया के परिवार का है जिसमें दरारें साफ दिख रही हैं।
लालू प्रसाद यादव तो उनके साथ गठबंधन में, उनको क्यों बोलेंगे? और लालू प्रसाद यादव परिवारवाद नहीं है, वो एक समाज के नेता है, समाज को उठाने वाले नेता है, इसलिए लालू प्रसाद यादव जी पे तो वो बोल ही नहीं सकते।
जेडीयू आरजेडी से अलग होने के अलग होते हुए दिख रही है। mamata banerjee ने कह दिया अकेले चुनाव लड़ूंगी, भगवंत मान ने कह दिया पंजाब बनेगा हीरो, दो हज़ार चौबीस में तेरह जीरो।
गौरव जी बिल्कुल, मैं इसका भी जवाब देती हूँ।
मुद्दा इंडिया के परिवार का है।
बिल्कुल गौरव जी, मैं इसका भी जवाब आपको देती हूँ।
शायद नहीं आता हूं, रुकिए रुकिए आता हूं, अभी आपके पास मौका आएगा। शहजाद, शहजाद ऑलरेडी इंडिया यहां पर लग रहा था कोई थ्रेट हो सकता है बीजेपी के लिए, अब क्या?
ठीक है, मैं इसका भी जवाब देती हूँ, इसका भी इसका भी सुन ले गौरव जी, बोल बोलने दे।
नहीं मैम, आपने बोला, आपका टाइम हो गया, मैंने आपसे दूसरा सवाल पूछा था, मैं एक एक टिप्पणी सबसे ले लूं फिर आपके पास आऊंगा, तब आप बोलिएगा मैम, रुकिए आ रहा हूं अभी।
ठीक है, मैं इसका जवाब जवाब देती हूँ गौरव जी।
शहजाद, इंडिया से पहले दिग्विजय सिंह सामने आए, उन्होंने कह दिया EVM में खोट है, लेकिन अब तो इंडिया वाले कह रहे हैं कि Congress में खोट है, वो तो कह रहे हैं कि Congress के साथ हम गठबंधन नहीं करेंगे।
INDIA alliance पे भी मुझे एक मिनट बोलने दे दे।
क्या बीजेपी को वॉकओवर दिख रहा है यहां से?
सबसे पहले सियावर रामचंद्र की जय। और आज मैं आपके मार्फत आपके बड़े चैनल के माध्यम से महान जननायक कर्पूरी ठाकुर जी, गरीबों के जो पुरोधा रहे हैं, सामाजिक न्याय के पुरोधा रहे, मसीहा रहे, उनको जो न्यायोचित सम्मान दिया गया है उसके लिए राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी का और प्रधानमंत्री Narendra Modi जी का आभार प्रकट करता हूं। और देखिए, दस सेकंड केवल लूंगा कि बाईस तारीख को राम काज हुआ और राम जी की कहानी शबरी, केवट, निषाद के बिना अधूरी होती है। और आज आप देखिए कि गरीब काज हो रहा है और एक दिन पहले आपने देखा विकास काज कि भारत ने हांगकांग को स्टॉक मार्केट में ओवरटेक कर दिया। तो राम काज, गरीब काज, ये हमारा मिशन और विजन। पर दूसरी तरफ एक बड़ी बड़ी विचित्र स्थिति है गौरव जी, पंद्रह बीस सेकंड केवल लूंगा कि ये जो ढांचा बना है ना, देखिए राम मंदिर का निर्माण हुआ, प्राण प्रतिष्ठा हो गई, पर ये INDIA alliance का विवादित ढांचा प्रतिदिन इस पर कोई ना कोई कुटाराघात कर रहा है। कोई बंगाल में गुंबद तोड़ रहा है, कोई महाराष्ट्र और पंजाब में मीनारें उखाड़ रहा है, कोई केरल में जाकर बुनियाद में ही बम रख रहा है। ये इस प्रकार की कार्य हो रहे हैं। ये इसलिए हो रहा है क्योंकि इस ढांचे की बुनियाद में मिशन और विजन नहीं है देश के लिए, केवल commission, corruption, ambition for position and confusion है। और इसीलिए इस प्रकार की स्थितियां निर्माण होती है। अब आते हैं एक के बाद एक Congress के विषय पर जो आपने सवाल पूछा। मान्यवर, Congress पर कैसे भरोसा होगा? न्याय यात्रा नहीं है, बाय बाय यात्रा है। देखिए ना, न्याय यात्रा जिस दिन शुरू हुई, मिलिंद देवरा ने क्या कहा, बाय बाय। फिर न्याय यात्रा शुरू होते ही ममता दीदी और आम आदमी पार्टी ने आज एक और जख्म करते हुए कह दिया बाय बाय। उत्तर प्रदेश में चिरकुट छुटवैया एक दूसरे को बोलते, उत्तर प्रदेश में भी बसपा ने बाय बाय बोल दिया है। शिवसेना अर्थात उद्धव सेना ने किस प्रकार से संजय निरुपम को बाय बाय बोल दिया है।
ठीक है
तो ये न्याय यात्रा नहीं, ये बाय बाय यात्रा है। और देखिए, हमें कोई चिंता नहीं है, हमारी चिंता केवल इतनी है कि राम काज, विकास काज और गरीब काज कैसे करें, इसके लिए हमारा लक्ष्य।
ठीक है,
और जहां तक दस सेकंड केवल
नहीं आपकी चिंता तो दूर हो गई ना अब। अब तो आप कह रहे हैं कि वहां पर और दरारें आ गई, आप तो कह रहे हैं कि पश्चिम बंगाल में दिक्कत होती है। मेरे पास एक डेटा भी है, वो डेटा दिखाऊंगा कि कैसे अगर टीएमसी और Congress साथ होते तो दो हज़ार उन्नीस के रिजल्ट में सात सीटें बीजेपी की कम होती। लेकिन भास्कर रॉय सिन्हा, ये दीदी अलग क्यों जा रही हैं?
अरे Congress के साथ क्यों नहीं लड़ रही दीदी, क्यों बाय बाय बोल रही है बकौल बीजेपी?
हाँ <clears throat> दीदी दीदी नहीं नहीं सुनिए, दीदी अलग नहीं जा रही है। दीदी बोलने ने दीदी बोली कि बंगाल में हम लोग चुनाव अकेले लड़ेंगे, बंगाल का बाहर में हम लोग गठबंधन करेंगे, ये बोला है। क्योंकि बंगाल में Congress का हाल क्या है।
अच्छा।
अब देखिए दीदी, देख सुनिए दीदी क्या बोली। दीदी बोली जो बीजेपी के खिलाफ है लोग विश्वास करते हैं कि बंगाल में लोग, बंगाल के लोग विश्वास करते हैं कि बीजेपी के खिलाफ कोई पार्टी है, वो है तृणमूल Congress.
बंगाल में दीदी लड़ेंगी नहीं और बंगाल के बाहर गठबंधन करेंगी, वाह। अच्छा
क्योंकि Congress को देखिए सीपीएम के साथ गठबंधन किया था और सीपीएम के साथ गया था, सीपीएम के साथ वो है कि नहीं है अभी तक उन्होंने बताया कुछ नहीं।
अच्छा, बंगाल में क्यों नहीं लड़ेंगी दीदी, बंगाल में क्यों नहीं लड़ेंगी दीदी Congress के साथ?
लेकिन आज देखिए बंगाल में, अच्छा सुनिए ना सुनिए ना दो हज़ार इक्कीस में सुनिए, दो हज़ार इक्कीस में बीजेपी को कौन हराया?
नहीं सुनाइए, पहले ये सुनाइए, बंगाल में दीदी क्यों नहीं लड़ेंगी Congress के साथ? बंगाल में दीदी क्यों नहीं लड़ेंगी Congress के साथ भास्कर जी?
बीजेपी को हराया कौन? पूरी भारत में कौन सी पार्टी? अरे अरे सुनिए, बंगाल में Congress के साथ नहीं, क्योंकि Congress को चार दस चार पाँच छः सात दस अभी तक Congress ने कुछ बोला नहीं, लेकिन हम लोग तैयार किया है, जब तक बोला नहीं है वहां पर उन लोगों का वो नहीं है कि हम लोग ही लड़ेंगे, और लेकिन बंगाल के बाहर तो हम लोग गठबंधन करेंगे ही करेंगे, ऐसा आप मत बोलिएगा। लेकिन आप चिंतित क्यों हैं? बीजेपी वाले क्यों चिंतित हैं? बीजेपी वाले तो हर बात में राम मंदिर का नाम लेते हैं, क्या राम मंदिर उन्हीं का है? क्या राम मंदिर बाकी लोगों का नहीं है? हर बात में राम जी का नाम ले रहे हैं, ये क्या बात है?
अरे मैं जो पूछ रहा हूं रीजन, आपने कहा बंगाल में नहीं लड़ेंगी दीदी साथ में, तो बंगाल में क्यों नहीं लड़ेंगी, Congress को क्यों नहीं सीटें देना चाहती?
राजनीति में ला रहा है राम जी को, ये गलत बात है। बंगाल में नहीं, बंगाल में बीजेपी के खिलाफ, बंगाल में बीजेपी के खिलाफ कोई पार्टी के ऊपर भरोसा है? बंगाल के लोगों के ऊपर, लोगों को जो भरोसा है वो है टीएमसी के ऊपर।
अरे तो भास्कर जी, बीजेपी के साथ Congress, बीजेपी के खिलाफ Congress आती तो फायदा ही होता।
और बंगाल में ममता दी, देखिए ममता जी क्या बोले, ममता जी ममता जी नहीं नहीं ममता जी क्या बोले, एक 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 मिनट सुनिए।
मैं दिखा दूं मैं दिखा दूं मैं दिखा दूं कि कैसे यहां पर अगर पंजाब बंगाल में बीजेपी के खिलाफ Congress और टीएमसी साथ होते तो क्या होता, और अब नहीं लड़ेंगे तो उसकी क्या राजनीतिक मायने होंगे, मैं दिखाता हूं। फिर हमारे साथ एक बड़े सेफोलॉजिस्ट हैं संजय जी, उनके पास जाऊंगा। आइए जरा, मोदी को रोकने के लिए इंडिया तो बना, लेकिन अब सीटों पर पेच फंसा और बात बिगड़ गई। पिछले चुनाव में बंगाल में ही कुछ ऐसी सीटें हैं जिन पर अगर टीएमसी और Congress साथ लड़े होते तो सात सीटें बीजेपी के खाते में जाने से बच जाती। रायगंज में टीएमसी Congress का वोट पांच लाख चौंतीस हजार सात सौ चालीस है, जबकि विनर बीजेपी का वोट पांच लाख ग्यारह हजार छह सौ बावन। टीएमसी और Congress को मिला दिया हमने। देखिए यहां पर टीएमसी और Congress साथ लड़ते तो जीतते। ऐसी तमाम सीटें। बालूरघाट में टीएमसी Congress का वोट पांच लाख बयालीस हजार आठ सौ सात है और बीजेपी का वोट पांच लाख उनतालीस हजार तीन सौ सत्रह, यानी बीजेपी से तीन हजार चार सौ नब्बे वोट ज्यादा, यहां भी वो जीते। मालदा दक्षिण में Congress टीएमसी का वोट सात लाख तीस हजार पांच सौ छह है और बीजेपी का पांच लाख नौ हजार पांच सौ चौबीस, यानी बीजेपी यहां भी हार जाती है अगर दोनों साथ होते तो। बैरकपुर में टीएमसी Congress का वोट चार लाख तिहत्तर हजार नौ सौ तिरपन है और बीजेपी का चार लाख बहत्तर हजार नौ सौ चौरानवे, यानी बीजेपी के वोट से नौ सौ उनसठ वोट ज्यादा, एक भी होता तो जीतते या नौ सौ उनसठ ज्यादा है। आरामबाग में टीएमसी Congress का वोट छह लाख पचहत्तर हजार सत्तावन होता है मिलाकर और बीजेपी का छह लाख अड़तालीस हजार सात सौ सत्तासी, यानी बीजेपी से छब्बीस हजार दो सौ सत्तर वोट ज्यादा यहां इन दोनों को। झारग्राम में टीएमसी और Congress का वोट छह लाख पैंतीस हजार पांच सौ सत्तर और बीजेपी का छह लाख छब्बीस हजार आठ सौ तिरासी, यानी बीजेपी से आठ हजार छह सौ सत्तासी वोट ज्यादा। बर्धमान दुर्गापुर की बात करें तो टीएमसी और Congress का वोट छह लाख चौंतीस हजार चार सौ तिरपन और बीजेपी का पांच लाख अंठानबे हजार तीन सौ छिहत्तर, यानी बीजेपी से छत्तीस हजार सतहत्तर वोट ज्यादा। तो संजय जी, सात सीटें ऐसी हैं उन अट्ठारह में से जो बीजेपी ने दो हजार उन्नीस में जीती। अगर Congress और टीएमसी साथ लड़ते, नहीं नहीं एक मिनट रुकिए रुकिए, अभी आपसे सवाल नहीं हो रहा, आपसे सवाल होगा तब बोलिएगा भास्कर राव सिन्हा।
नहीं नहीं, आप गलत बोल रहे हैं, मेरा बात थोड़ा नहीं, एक मिनट बोलने दीजिए, एक मिनट।
अभी रुकिए, बीच में मत बोलिए, बीच में मत बोलिए। संजय जी, मुझे ये जानना है, सात सीटें ऐसी हैं जहां Congress और टीएमसी साथ मिलते तो ग्यारह सीटों पर होती बीजेपी।
आपका आ, आपका हिसाब पूरा गलत है, आपका यह हिसाब गलत है।
अभी बोलिएगा जब आपका टर्न आएगा, बता दीजिएगा क्या सही है गलत, लेकिन मुझे अभी मेरे दूसरे गेस्ट से बोल सवाल जवाब करने दीजिए। संजय जी, ये जो है ना, यही अब जो है ये अब नहीं हो पाएगा।
नहीं, एक मिनट मैं बोलना चाहूँ, thirty second thirty second thirty second.
साथ में लड़ते तो, साथ में लड़े होते तो पिछले बार ही हरा देते सात सीटों पर। आपको क्या लगता है ये कितना बड़ा नुकसान है इंडिया का?
हाँ <clears throat> गौरव, देखिए, अगर दो पार्टियों का गठबंधन होता, टीएमसी और Congress की हम बात कर रहे हैं वेस्ट बंगाल के नजरिए से, तो निश्चित रूप से गठबंधन को फायदा होता। लेकिन जिस तरह से सिंपल कैलकुलेशन किया जा रहा है, शायद वैसा कैलकुलेशन होता नहीं।
okay।
अगर दो हज़ार उन्नीस के चुनाव में टीएमसी और Congress का गठबंधन हो गया होता तो हंड्रेड परसेंट वोट ट्रांसफर होता नहीं है। कई बार ऐसा नहीं देखने को मिलता है कि पूरे के पूरे वोट ट्रांसफर हो जाते हैं। तो ऐसी कई कंस्टिट्यूएंसीज का आपने जिक्र किया कि अगर आप टीएमसी और Congress के वोट को जोड़ देंगे तो उससे उनका वोट जो बीजेपी उन कंस्टिट्यूएंसी में जीती उससे मार्जिनली आगे होगा, कहीं पांच हजार, कहीं दस हजार, कहीं पंद्रह हजार।
हम्म
शायद ये सब सीटें गठबंधन के बाद भी बीजेपी ही जीतती, क्योंकि गठबंधन का अर्थ ये नहीं है कि हंड्रेड परसेंट वोट ट्रांसफर, तकरीबन सत्तर अस्सी परसेंट वोट ट्रांसफर होते हैं, बाकी ट्रांसफर नहीं होते अगर ट्रांसफर करने की ताकत पार्टी में है तो।
ठीक है
तो ये, लेकिन ये जरूर है गठबंधन होता तो बीजेपी को नुकसान होता, कितना शायद ये सात नहीं होता, हो सकता है कि चार सीटें बीजेपी और हार जाती, लेकिन गठबंधन का फायदा सीधे सीधे तृणमूल Congress को होता और गठबंधन नहीं हो रहा है, इसका सीधा सीधा फायदा बीजेपी के पक्ष में जा रहा है।
ठीक है, अब बताइए भास्कर राव सिन्हा क्या कह रहे हैं आप?
अच्छा देखिए, आपको मैं एक सवाल करता हूं कि आप बीजेपी को हराया कौन पूरे हिंदुस्तान में? वो पार्टी का नाम है तृणमूल Congress. दो हज़ार इक्कीस में पंजाब में Congress को हराया, लेकिन बंगाल में हराया गया बीजेपी को।
आप पता नहीं कहां की कहां से सवाल लेकर आ रहे हैं, आप कहां से सवाल लेकर आ रहे हैं?
एक सेकेंड, अरे सुनिए पूरा, थोड़ा समय दीजिए, सुनिए।
इतने बड़े सेफोलॉजिस्ट हैं, वो साफ कह रहे हैं कि बीजेपी को फायदा होगा अगर Congress और टीएमसी अलग अलग होंगे।
दो टू प्लस टू, देखिए देखिए सुनिए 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 सुनिए, यही तो कहने दीजिए। टू प्लस टू राजनीति में टू प्लस टू चार नहीं होता है, टू प्लस टू पांच भी हो सकता है।
आप आप ये आप ये कह रहे थे ना, देखिए आपके नेता क्या कह रही थी, आपके नेता ये भास्कर रॉय सिन्हा, सुनिए, सुना करिए भास्कर राव सिन्हा, डिबेट में सुना करिए, आपके नेता क्या कह रही थी? आपके नेता कह रही थी कि अल्लाह कसम जो बीजेपी को फायदा पहुंचाएगा अल्लाह उसको माफ नहीं करेगा, कह रही थी ना।
हाँ
और आज आप ही पे आरोप लग रहा है कि आप बीजेपी को फायदा पहुंचाने जा रहे हैं।
बीजेपी को कोई वोट नहीं देने वाला बंगाल में।
सेफोलॉजिस्ट कहना है इस पैनल में, मैं आ रहा हूं इस एक मिनट। घनश्याम बोलिए आप।
बंगाल में बीजेपी के खिलाफ सब हैं। मंदिर दिखा के कोई चुनाव नहीं जीत सकते यहाँ पर। यहाँ पर यहाँ पर जो झूठी बात कहा है, दो करोड़ का नौकरी नहीं, जवाब तो है ही, आप सुनने के लिए तैयार नहीं है, आप सुनने के लिए तैयार नहीं है।
जवाब नहीं है आपके पास, जवाब नहीं है भास्कर रॉय सिन्हा आपके पास जवाब नहीं है। दाएं बाएं घुमा रहे हैं। तहसीन पूनावाला मेरे साथ जुड़ चुके हैं। तहसीन दीदी ने कह दिया है अकेले लड़ेंगे।
बीजेपी को खिलाफ है टीएमसी,
मैं आ रहा हूं, एक शहजाद एक मिनट आता हूं। तहसीन पूनावाला भी ज्वाइन कर रहे हैं। भास्कर रॉय सिन्हा रुकिए, भास्कर रॉय सिन्हा रुकिए रुकिए रुकिए।
हाँ जरूर लड़ेंगे।
तहसीन दीदी ने कह दिया बंगाल में अकेले लड़ेंगे। भगवंत मान कह रहे हैं कि देश में पंजाब बनेगा हीरो, आम आदमी पार्टी दो हज़ार चौबीस में तेरह जीरो। कितना बड़ा सेटबैक। क्या ये रीजनल पार्टियों ने Congress को दिखा दिया कि इंडिया में Congress पार्टी उनके लिए बहुत बड़ी खोट है?
गौरव भाई, दोनों चीजों को अलग अलग देखना होगा। मैं बिल्कुल इस बात से मानता हूं कि वेस्ट बंगाल में परसेप्शनली डिफिकल्टी होगी INDIA alliance को, लेकिन पंजाब में पहले से कहता हूं, पंजाब में अलायंस की कोई जरूरत नहीं थी, क्योंकि चाहे आम आदमी पार्टी जीते या Congress जीते, और केरल में चाहे लेफ्ट जीते Congress जीते, भाजपा का वहां पर कोई जनाधार नहीं इन दो सूबों में। हाँ, पर वेस्ट बंगाल में ऑफकोर्स भाजपा एक बड़ी पार्टी है, तो इससे ऑफकोर्स ये थोड़ा सा बेटर हो सकता था। लेकिन आज जो भी ममता जी ने, माननीय ममता जी ने किया, मैं उनका बहुत आदर करता हूँ, बहुत बड़ी, बहुत बड़े लीडर है हमारे देश के। ममता जी ने ये बात सोची थी जब उन्होंने पूरे की पूरी Congress को मेघालय में पूरी की पूरी पार्टी को उन्होंने ले लिया, कितने वोट मिले? गोवा में पांच फीसद वोट मिला ममता जी को, लेकिन Congress को नुकसान हो गया कि बीजेपी और Congress में पांच परसेंट का डिफरेंस था। जब Congress के नेताओं को ले रहे थे, अब माननीय ममता जी कहती है कि राहुल जी को बताना चाहिए था वेस्ट बंगाल में आने को। क्या किसी ने कहा कि अगर ममता जी ने इंटरफेथ जो रैली की वो हमें बताना चाहिए था खड़गे जी को? ऐसी बात अलायंस में बातचीत होती रहती। ठीक है, Congress ने तेरह सीट मांगी, ममता जी को दो देनी, ठीक है, बातचीत करो। इस तरह से अगर हम गठबंधन तोड़ेंगे तो कैसे चलेगा? ये ममता जी को सोचना, बहुत बड़ी नेता है, मैं बहुत छोटा हूं, लेकिन हम सबको सोचना होगा। हमारा बड़ा दुश्मन है कि जो बेरोजगारी है, और उसके लिए भाजपा को हराना है।
तो आप ये कह रहे हैं कि बातचीत नहीं हो रही। बताइए भाई शहजाद, आप कुछ बोलना चाह रहे थे। ओके
देखिए, तहसीन पूनावाला गठबंधन के लाइफ कोच के रूप में यहाँ पर बैठकर अच्छी अच्छी बातें करते हैं, परंतु उनको बताना चाहिए कि मूल आधार क्या था इनका गठबंधन बनाने का, लोकतंत्र बचाना है।
हम्म
और अब बताइए, अधीर रंजन कहते हैं राष्ट्रपति शासन बंगाल में लागू हो, लोकतंत्र खत्म हो रहा है। पंजाब Congress कहती है आम आदमी पार्टी ने खैरा को गिरफ्तार करके वहां पर लोकतंत्र खत्म किया है। कि वेणुगोपाल कहते हैं केरल में ने लोकतंत्र को खत्म किया है। तो भाई ये किस प्रकार की सिद्धांतों की लड़ाई है कि जिसके साथ आप प्रदेशों में कुश्ती करते हैं उसके साथ आप मस्ती करने दिल्ली में आ जाते हैं, पहली बात। दूसरी बात, एजिया यादव जी को मेरा एक केवल बताना था नीतीश जी के टिप्पणी के संदर्भ में, भाई कर्पूरी जी के आदर्श क्या थे? उन्होंने कभी भी भ्रष्टाचार नहीं किया, अपने तो कुर्ते के पैसे उन्होंने फंड में दे दिए, यहाँ पर टोटी नहीं छोड़ते, चारा नहीं छोड़ते। कर्पूरी जी वो व्यक्ति थे, वो व्यक्तित्व थे जिन्होंने हिंदी को बढ़ावा दिया। आपके साथी डी एम के के हिंदी को गाली गलौज करते हैं। कर्पूरी जी वो व्यक्ति थे जिन्होंने पिछड़े समाज के लिए कार्य किया। आपके रेवंत रेड्डी, आपके मुख्यमंत्री के गठबंधन के मुख्यमंत्री ओ बी सी और कुर्मी समाज को गालियां देते हैं।
आपके आदर्श कहाँ रहे? परिवारवाद को उन्होंने कभी नहीं बढ़ाया था कर्पूरी ठाकुर जी ने। यहाँ पर तो पंद्रह पंद्रह सदस्य एक ही परिवार से, कभी एक सरकार में कभी दूसरे सरकार में, समाजवादी हो या आर जे डी हो। तो मुझे लगता है कि आज कर्पूरी ठाकुर जी के आदर्शों पर कौन चला है? और उनकी पूरी राजनीति गैर कांग्रेसवाद की रही, पूरी राजनीति इमरजेंसी के खिलाफ की रही।
ठीक है, इजिया जवाब देना चाहती है आपका शहजाद, इजिया जी जवाब देना चाहती है, बताइए इजिया जी।
बिल्कुल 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 बिल्कुल। मैं मैं मुझे तो ये ताज्जुब हो रहा है कि बीजेपी वाले को अचानक आर जे डी की और INDIA alliance की चिंता क्यों होने लगी। आप अपनी चिंता करें ना।
हमें नहीं,
परिवारवाद पे अमित शाह जी का नाम क्या आ गया कि आप बौखला गए? और करप्शन की बात आप क्या कह रहे हैं? करप्शन क्या अमित शाह जी पे कितने केसेस थे आप भूल गए? उत्तर प्रदेश के सी एम पे कितने केसेस थे भूल गए?
करप्शन का कोई केस नहीं है।
ये अलग बात है कि आपके राजकाल में सारे केसेस खत्म हो गए। अगर आप परसेंटेज निकालें तो सबसे ज़्यादा करप्ट एम एल एज और एम पीज बीजेपी में ही है। और ये कर्पूरी ठाकुर की बात करते हैं, जब तक वो मुख्यमंत्री थे उन्हें परेशान करते रहे और आज वोट बैंक की राजनीति के तहत आप उन्हें सम्मानित करने करने की कोशिश कर रहे हैं। आपकी नीयत ही ठीक नहीं है, आपकी इंटेंशन ही ठीक नहीं है। आप एक सामाजिक नेता को सम्मानित करना नहीं चाहते। आप चौबीस के चुनाव में डर गए हैं, आप
दस सेकंड।
डर गए हैं शहजाद, जवाब दीजिए शहजाद, डर गए हैं आप लोग।
डर गए हैं कि सारे सामाजिक नेता इंडिया अलायंस में एक साथ आ गए और आप हार
देखिए
सुन लीजिए विजया जी,
जाएंगे, इसलिए आपने एक
गौरव,
विजया जी आप जवाब सुन लीजिए।
मास्टर स्ट्रोक खेला है कर्पूरी ठाकुर जी को सर्वोत्तम सम्मानित करके।
आपने आरोप लगाया बीजेपी डर गई है, तो बीजेपी अब जवाब देना चाहती है आपका।
ये आपके इंटेंशन साफ नहीं है, आपकी नीयत साफ नहीं है।
सुनिए विजया जी, विजया जी सुन लीजिए आप, शहजाद का टर्न है, इजिया जी बोलने दीजिए उनको।
आप सुने, पेशेंस रखें और आप आंकड़े निकालें और देखें कि बीजेपी में कितने सारे एम एल एज और एम पी भ्रष्ट है। मोर देन फोर्टी परसेंट, हमसे ज़्यादा क्लियर आंकड़े आपके पास शायद होंगे।
इजिया जी आप तक मेरी आवाज आ रही है?
और कितना करप्शन जब जब आप लोग रहे हर
पीसीआर मुझे प्लीज इजिया जी से
अभी तक उन
स्टेट में हुआ है
कनेक्ट कीजिएगा।
धर्षकों
शहजाद आप
वो आप देखिए।
ने
अरे हर घर
बोलिए, आप इजिया जी रुक जाइए, शहजाद
सरेंडर किया।
में करप्ट लीडर्स रहते हैं।
बोलिए आप, शहजाद बोलिए आप।
जहां बीजेपी में गए कि साफ सुथरी छवि होगी वो डेप्यूटी चीफ
अरे भाई गौरव जी ऐसे कैसे टिप्पणी हो
नहीं नहीं
मिनिस्टर
सकती है, ऐसे कैसे
आप बोलिए, इजिया जी
बन जाते हैं।
बात हो सकती
की आवाज थोड़ा डाउन कर दीजिए, लग रहा है इजिया जी तक मेरी आवाज नहीं जा रही।
आपके जैसी दोहरी नीति हिपोक्रेट से बढ़ के कोई पार्टी हो नहीं सकती है, ये आपको समझने की जरूरत है।
इजिया जी रुकिए अगर आपको मेरे आप तक मेरी आवाज आ रही है, वरना शहजाद बोलेंगे आप। शहजाद बोलिए,
और दूसरी की चिंता ना करें,
शहजाद बोलिए, अब आपका टर्न है।
है? नहीं, ये कोई मतलब नहीं बनता।
हमारे इंडिया अलायंस में हमारे इंडिया अलायंस
यदि वो मेरी बात को नहीं सुनेगी तो मुझे लगता है स्वस्थ लोकतंत्र की परंपरा ही होनी चाहिए कि हम एक दूसरे की बात हाँ
नहीं तो लोग दर्शक तो सुनेंगे, अब वो उन तक हम फिर से कनेक्ट कर रहे हैं, उनको कनेक्ट कर रहे हैं, आप बोलिए तब तक।
हाँ देखिए, मैं ये कहना चाहता हूं कि केवल एक ही गठबंधन है जिसके एक नहीं दो दो नेता करप्शन में एक नहीं अनेकों बार कन्विक्टेड है। डी एम के के पौनमुरी डी एम के के पौनमुरी कन्विक्टेड है।
अरे ग्यारह धर्षक को क्या कहेंगे आप?
और जिस प्रकार से, प्लीज बीच में मत बोलिए। अरे गौरव जी क्या तरीका है भाई, मैं तो अपनी बारी का इंतजार करता हूँ।
गुजरात में जिन लोगों को बेल नहीं मिला था, अभी तो उन लोगों को
नहीं
गौरव जी ये
सरेंडर
आप बिल्कुल करते हैं और
तरीका नहीं है।
करना पड़ा।
गौरव जी,
क्या सरेंडर
बीच में किसी को नहीं बोलना चाहिए।
गौरव जी।
किया है उन्होंने?
भास्कर रॉय सिन्हा बीच में मत बोलिए, शहजाद का टर्न है, मैं आपके पास आऊंगा अभी, लेकिन शहजाद के बाद घनश्याम जी के पास जाऊंगा। शहजाद आप बोलिए।
और दूसरे लालू प्रसाद यादव जी चार बार कन्विक्टेड है, पहली बार कन्विक्ट हुए तो उनका कन्विक्शन दो हज़ार तेरह में हुआ। अच्छा, जहां तक बात है कर्पूरी जी को इन्होंने कहा कि सिंबॉलिकली दिया गया है, छत्तीस वर्ष से मांग थी। यू पी ए की सरकार में तो लालू जी मंत्री थे, क्यों नहीं करवा पाए भारत रत्न का सम्मान?
आप चर्चा करें ना आप अपने एम एल एज एम पीज के जिन पे करप्शन चार्जेस है मोर देन पैंतालीस परसेंट तो मैं बता रही हूँ।
इजिया जी क्या तरीका है भाई, मैंने आपकी पूरी बात सुनी। या या तो आपका आपकी मंशा यह है कि आप डिबेट को हाईजैक करें, आप एक एक करके हम बात रख सकते हैं, इतना सम्मानित मंच है।
आप आप गलत बात बोलेंगे तो मैं नहीं सुनूंगी।
गौरव जी कैसे ऐसे बात हो अगर बार बार फ्लोर तोड़ा जाए?
आपको मौका मिल जाएगा तो आप गलत बात बोलेंगे और आप उम्मीद करेंगे कि मैं रोकूं ना
इजिया जी चुप रहिए, इजिया जी चुप रहिए प्लीज, आपसे रिक्वेस्ट है।
गौरव जी ये तरीका नहीं है डिबेट का, मैं भी डिबेट तोड़ सकता हूँ।
आप अमित शाह पे क्यों नहीं
नहीं नहीं, अमित शाह पे
अरे
चर्चा करते?
आपने
कितने केसेस
भाई बोल रहा हूँ भाई
टिप्पणी कर दी, अब उनको
उनपे थे,
सारी चीज।
बोलने तो दीजिए। और मुद्दा अभी अमित शाह है भी नहीं, अभी मुद्दा इंडिया है।
तरी पार थे। ओ my, इससे बड़ा तो इल्जाम ही नहीं हो सकता है।
इंडिया पे सवाल पूछते तो आप लोग इतना बौखला क्यों जाते हैं भाई?
योगी जी मुख्यमंत्री बने हुए हैं, उनके क्यों नहीं केसेस पे
आप बीजेपी वालों को
गौरव जी
आप चर्चा
बोलने
देखिए, मुझे लगता है
करते हैं?
क्यों नहीं देते हैं?
कि
देखिए आपके चार लोग बैठे हैं यहां पर, वो अकेले बैठे हैं, उनको इतना तो मौका मिलना चाहिए कि वो बोलें।
योगी जी पे हिम्मत है आपको? अरे बीजेपी से आपको निकाल दिया जाएगा, जरा चर्चा कीजिए ना योगी जी के केसेस पे।
इजिया जी नहीं, ऐसा नहीं होती डिबेट।
गौरव जी
इजिया जी प्लीज चुप रहिए।
अरे लालू प्रसाद यादव जी का एक चारा वाला केस क्या चल रहा है, फंसाया जा रहा है अलग अलग cases में, उस पर चर्चा करते हैं।
इजिया ji don't go here and there, stick on the issue please, my request to you.
Yogi ji के केसेस पे आप चर्चा कीजिए, हिम्मत है तो मैं आपको चैलेंज करती हूँ।
अरे मैम, बहस का मुद्दा इंडिया है,
गौरव जी
You don't have to request, you talk about Yogi ji, उनके केसेस के बारे में बात कीजिए।
आप हसिया की ब्याह में खुरपी का गीत गीत गा रही हैं, क्या बात कर रही हैं आप?
गौरव जी मैं अपनी
करप्शन पे बात कर रहे हैं तो आप अपने
शहजाद जल्दी बात पूरी कीजिए अपनी।
बात को, हाँ बस अपनी बात को बस दस पंद्रह सेकंड में मैं
नेता से ही शुरू कीजिए ना, अपने घर से शुरू कीजिए ना, अपने घर की
इजिया जी सुन लीजिए,
समाप्त।
गंदगी निकालिए ना।
नहीं तो आवाज डाउन हो जाएगी अब आपकी। बोलिए शहजाद।
देखिए गौरव जी, उन्होंने कहा कि हमने केवल सिंबॉलिकली सम्मान दिया। गौरव जी, इस सरकार का ट्रैक रिकॉर्ड देखिए, प्रणब मुखर्जी को भारत रत्न, कर्पूरी ठाकुर जी को भारत रत्न, आदरणीय मुलायम सिंह यादव जी को पद्म अवार्ड मिला, तरुण गोगोई जी को दिया गया, sharad pawar जी को दिया गया। क्या ये सब सिंबॉलिक और पॉलिटिकल एंड्स के लिए था क्या?
ठीक है, ओके,
मतलब मुलायम सिंह यादव जी को गलत मिला। और मैं कह रहा हूँ छत्तीस साल से मांगती, इन्होंने क्यों नहीं दिया यूपीए सरकार ने, बता दीजिए।
ठीक है। नहीं, कर्पूरी ठाकुर पर आएंगे, कर्पूरी ठाकुर पर आएंगे, लेकिन अच्छा कर्पूरी ठाकुर पर एक सवाल ले लेता हूं, फिर घनश्याम आपके पास आता हूं। संजय सर, कर्पूरी ठाकुर को लेकर चाहे आर जे डी हो, चाहे जे डी यू हो, चाहे बीजेपी हो, सब एक मंच पर खड़े, ये क्या हो रहा है?
देखिए, कर्पूरी ठाकुर जी को जो सम्मान दिया जा रहा है, भारत रत्न दिया जा रहा है, आ, वो एक बड़े टॉल सोशलिस्ट लीडर थे। देश की राजनीति में, बिहार की राजनीति में उनकी एक अहम भूमिका रही है।
हम्म
अगर हम पिछड़ों की राजनीति की बात करें तो वो एक तरह से उन्होंने अग्रगणी रोल अदा की है।
हम्म
तो ऐसी ऐसे मुद्दे पर जिस एक सोशलिस्ट, बड़े सोशलिस्ट नेता को जब एक सम्मान दिया जा रहा है तो कोई कारण नहीं है कि कोई पार्टी इसका विरोध करे।
हम्म हम्म
बीजेपी की सरकार है, केंद्र सरकार, जिन्होंने इस बात का ऐलान किया है, और आप जिन दो पार्टियों का जिक्र कर रहे हैं, चाहे वो जे डी यू हो चाहे आर जे डी, दोनों पार्टी के नेता ये कहते हैं कि वो कर्पूरी ठाकुर के चेले हैं या उनके अनुयायी हैं। तो इस बात का विरोध करना तो बिल्कुल ही संभव नहीं है किसी भी के लिए।
हम्म
आ, आप पार्टी लाइन को छोड़ भी दें तो उन शख्सियत को देखें, उन नेता को देखें, जिस तरह से उन्होंने अपने जीवन में अपने मूल जीवन में मूल्यों का पालन किया, जिस तरह से उन्होंने शासन चलाया और जिस तरह से सामाजिक परिवर्तन के लिए काम किया, इसी वजह से कोई विरोध नहीं कर रहा है। विरोध करने की कोई बात ही नहीं है।
बिल्कुल। अच्छा देखिए, ये संयोग है, संयोग है या राजनीतिक प्रयोग है, ये तो अब आप लोग तय करेंगे, दर्शक तय करेंगे, आने वाले वक्त में पता चलेगा। लेकिन घनश्याम, कर्पूरी ठाकुर वो शख्स है जिन्होंने बिहार में, मैं आता हूं तो ऐसे ना भी, घनश्याम, कर्पूरी ठाकुर वो शख्स हैं जिन्होंने पहली गैर कांग्रेसी सरकार को बनाया बिहार में। निजी निजी जीवन में राजनीतिक शुचिता के प्रतीक माने जाते थे। वो है जिन्होंने पिछड़ों को आरक्षण देने की शुरुआत की वहां पर, और आज बीजेपी उन तक जा रही है, उन तक पहुंच रही है। और जब आप कहते हैं कि हमने बात की, हमने कहा कि दीजिए, तो ये सवाल पूछती है कि आप इतने साल से थे सरकार में, आपने क्यों नहीं कर दिया? ये सवाल तो वाजिब है, इंडिया वालों से पूछा जा सकता है ये सवाल कि उनकी सरकार यू पी ए दस साल रही, क्यों नहीं दिया उन्होंने कर्पूरी ठाकुर को यह सम्मान?
गौरव, जनसंघ, भारतीय जनता पार्टी ये पहली पार्टी है जिस जिसने कर्पूरी जी की सरकार गिराई। पहली पार्टी क्यों गिराई? क्योंकि उन्होंने रिजर्वेशन की बात की। और क्या क्या नारे लगाए गए कि ये रिजर्वेशन कहां से आई, कर्पूरी की मां भी आई। ये नारे जनसंघ के लोगों ने लगाए, इनके संस्थापक लोगों ने। देखिए, आज पूरे बिहार में भारतीय जनता पार्टी को बड़ी जातियों की पार्टी माना जाता है। ये सामंती लोगों की पार्टी है जो छोटी जातियों को, पिछड़ी जातियों को, अल्पसंख्यकों को, महिलाओं को हमेशा कमजोर करने की कोशिश करते हैं। एक भारत रत्न देकर के इनके ये पाप धुल नहीं जाएंगे। जो इनके वर्तमान मंत्री हैं गिरिराज सिंह, वो ब्रह्मेश्वर मुखिया जिसे बुचर ऑफ बिहार कहा गया, उसको बिहार का गांधी मानते हैं। इसी तरीके से शहजाद ने जो योगी आदित्यनाथ के बारे में पहले कहा है, बीजेपी आर एस एस के बारे में कहा है, कैसे I S S से कंपेयर किया है, ये यहाँ पर बड़ी बड़ी बातें कह के उन उन चीजों को धो नहीं सकते। तो इसीलिए लोगों का इतिहास मिट नहीं जाता। हाँ, वो पैतरे बदल सकते हैं और उस इतिहास से बाहर आ सकते हैं। बहरहाल, जहां तक कर्पूरी ठाकुर जी को सम्मान देने की बात है, बिहार में प्रमुख मुद्दा जातीय जनगणना है, उसके खिलाफ भारतीय जनता पार्टी रही है।
हम्म
बिहार में प्रमुख मुद्दा विशेष राज्य का दर्जा है, उसके खिलाफ भारतीय जनता पार्टी रही है।
हम्म
और जहां तक जो करप्शन की बात है, भ्रष्टाचार की बात है, जहां पर सुप्रीम कोर्ट कह रहा है कि अडानी का मामला सरकार ने मना कर दिया है लिस्ट करने से, ये शर्मनाक है कि देश को अडानी चला रहा है कि मोदी जी चला रहे हैं। जिस जहाज पर मोदी जी चढ़ करके, अडानी जी के जिस जहाज पर चढ़ करके यात्रा करते हुए प्रधानमंत्री बने थे, ऐसा लगता है कि उस जहाज से आज तक उतरे ही नहीं है। चौदह लाख करोड़ से ज्यादा, एक सेकेंड, चौदह लाख करोड़, आखिरी बात, आखिरी बात, आखिरी बात, चौदह लाख करोड़ से ज्यादा जो इन्होंने बैंकों का माफ किया है, वो केवल गरीबों का नहीं है, पिछड़ों का नहीं है, दलितों का नहीं है, वो चुनिंदा पूंजीपतियों का है जो आज मोदी जी की सेवा कर रहे हैं।
ठीक है, तो शहजाद के पास एक सवाल मेरा है, मैं ठीक है, ओके शहजाद, एक बड़ा सवाल है यहां पर, बोल दीजिए बोल दीजिए बोल दीजिए।
तो ये घोटाला नहीं है तो क्या है?
तो ओके ओके डन, ओके शहजाद, अब मेरा सवाल सुन लीजिएगा। पहले कर्पूरी ठाकुर ने बारह परसेंट आरक्षण दिया था, जिसमें चार परसेंट पिछड़ों को था और आठ परसेंट ई बी सी को था। जातीय जनगणना भी हुई जिसमें यह साफ दिखता है कि ई बी सी की सबसे ज्यादा जनसंख्या है बिहार में। तो क्या ये आप लोग उसी समीकरण को साध रहे हैं कर्पूरी ठाकुर को भारत रत्न देकर, जो अभी कह रहे हैं यहां पर आपके सामने आरोप लगा रहे हैं इंडिया के पार्टी के एक प्रवक्ता?
Uh, सबसे पहले क्योंकि मुझ पर एक निजी टिप्पणी की गई तो मैं आपको बता दूं कि मेरी तरह जे डी यू में एक समय पर आदरणीय घनश्याम तिवारी थे और उस समय जे डी यू जब एन डी ए के साथ थी तब ये नीतीश कुमार जी के गुणगान करते थे और अखिलेश जी को भरपेट गालियां देते थे। आज अखिलेश जी की चौकीदारी कर रहे हैं, तो छोड़ दीजिए इस बात को। अगर हम व्यक्तिगत राजनीतिक इतिहास में चले जाएंगे तो ये भी सवाल पूछा जाएगा, Congress ने तो कहा था सत्ताईस साल यू पी बिहार, और बी एस पी ने कहा था कि चढ़ गुंडन की छाती पर वोट लगेगा हाथी पर, और जिस हॉस्टल कांड में क्या क्या नहीं हुआ था तो क्या कहा था मायावती जी ने, तो उनके तलवे चाटते हुए आपने दो हज़ार उन्नीस में गठबंधन कर दिया। इसलिए मुझे लगता है कि इस प्रकार की टिप्पणियों और इस प्रकार की चीजों से बचना चाहिए। अब आते हैं मुद्दे पर।
हम्म
देखिए, मैं पहले तो बिहार में जातिगत जनगणना नहीं, जातिगत सर्वेक्षण या सर्वे हुआ है और उस पर टिप्पणी कौन करता है? सुनील कुमार पिंटू, तेली समाज जेडीयू के।
बिहार में आप लोगों का वोट कितना है? बीस परसेंट से भी नीचे।
अरे भाई क्या तरीका है यार ये
नहीं नहीं, भास्कर
ये बताइए पहले,
गौरव जी।
राय, भास्कर राय जी देखिए, अभी शहजाद गुस्सा हो जाएंगे आप पर, वो कहेंगे हम बीच में नहीं बोलते, आप लोग बीच में क्यों बोलते हैं?
ट्वेंटी परसेंट से नीचे है आपका वोट, बीजेपी को इधर बनाते जा रहा है, बीजेपी तो बोल रहे हैं।
आ रहे हैं अभी तहसीन के पास जाना, तहसीन बहुत देर से बोलना चाह रहे हैं, अभी रुकिए, आप मेरे सवाल का जवाब नहीं देंगे तो मैं आपके पास नहीं आऊंगा, सवाल का जवाब दीजिएगा तो आऊंगा आपकी।
अरे हम भी तो बोलना चाहते हैं, आप लोग तो बीजेपी के लिए है क्या?
आ रहा हूं, शहजाद बोलेंगे अभी, शहजाद अपनी बात पूरी कीजिए।
सबसे पहले तो खुद जे डी यू के सांसद सुनील कुमार पिंटू तेली समाज से आते हैं, उन्होंने इस पूरे सर्वे की विश्वसनीयता पर सवाल उठाया। मेरा सवाल यह है कि हमने तो बतौर एक पार्टी ओ बी सी प्रधानमंत्री दिया, सत्ताईस मंत्री दिए, हमने हमारे पचासी सांसद जो है ओ बी सी समाज से आते हैं, हमने तो लगभग तीस फीसद हमारे सी एम जो रहे हैं, मोहन यादव अभी हमारे ओ बी सी सी एम बने मध्य प्रदेश में, आपने एक सी एम दिया तेलंगाना में, रेवंत रेड्डी जो कुर्मी समाज को गाली देता है। और मैं पूछना चाहता हूँ, टी एम सी ने on record O B C caste census का विरोध किया है, हम तो इसके साथ हैं। ओ बी सी कास्ट सेंसस का ऑन रिकॉर्ड विरोध टी एम सी की पार्टी ने किया है, स्टैंड लीजिए इस पर। राजीव गांधी ने ओ बी सी के मंडल कमीशन पर क्या कहा था? क्या कहा था नेहरू जी ने? मंडल कमीशन के नाइनटीन थर्टी वन तक तो सेंसस होता था, नाइनटीन फिफ्टी वन में पहला सेंसस किसने रोका? नेहरू जी ने। उसके बाद इंदिरा जी ने रोका, उसके बाद राजीव जी ने रोका, और उनके साथ आज बैठ गया घनश्याम तिवारी जी। अपना इतिहास चेक कर लीजिए पहले।
ठीक है, ओके ओके। तहसीन, जो आपने सुना अभी एस पी को सुना, आपने बी जे पी को सुना, क्या यही वो कॉन्ट्राडिक्शन है जिसकी वजह से इंडिया में बड़ी दिक्कतें आ रही हैं? क्या इंडिया में दूसरी पार्टियों को लगता है कि Congress अगर मजबूत होगी तो जो दूसरी रीजनल पार्टियां हैं वो कमजोर होंगी और इसीलिए ये इंडिया एक नेचुरल अलायंस नहीं बन पा रहा है?
नहीं, ये बात नहीं है गौरव जी। अगर आप एनडीए अलायंस देखिए, क्योंकि एनडीए की जितने भी रिप्रेजेंटेटिव्स आते हैं या बीजेपी के प्रवक्ता आते हैं, ये INDIA alliance पे टिप्पणी करते हैं। लेकिन INDIA alliance देखिए, चाहे जो भी डिफरेंसेस हो अखिलेश जी के साथ या ममता जी के साथ, ये सब एक साथ, जो आप भी विजुअल्स बता रहे, एक साथ इक्वल पार्टनर्स की तरह बैठ रहे, इसलिए वो एक दूसरे से अपनी नाराजगी व्यक्त कर सकते हैं, अपनी अपेक्षा रख सकते हैं। क्या ये एनडीए में मुमकिन है? आप ही सोचे गौरव जी, किस मुंह से अजीत पवार जी कहेंगे मुझे इतनी सीट चाहिए, किस मुंह से छगन भुजबल कहेंगे मुझे इतनी सीट चाहिए? अरे छगन भुजबल की फाइल घुमा दिए और कल छगन भुजबल सीट मांगेंगे, वही फाइल आ जाएगी कोर्ट के अंदर, ई डी की कार्रवाई शुरू हो गई। इनका ना, इनके पास ना कोई डेमोक्रेटिक प्रोसेस है। हाँ, ये बात बिल्कुल सही है बीजेपी के प्रवक्ता की कि, कि डिफरेंसेस ऑफ ओपिनियन है, बिल्कुल, और लोकतंत्र में होने चाहिए। गौरव भाई, आपके चैनल में भी डिफरेंसेस ऑफ ओपिनियन होते हैं अलग अलग रिपोर्टर्स में, यही तो लोकतंत्र है। अगर इस बेसिक लोकतंत्र को नहीं समझते भाजपा और इसको कहती है, डिक्टेटरशिप को कहती है, ये इनडिसिप्लिन, इसको मैं क्या बताऊं, अब इसको क्या बताऊं?
अरे लोकतंत्र में डेवलपमेंट भी होगा ना कि हमेशा डिफरेंसेस ही रहेंगे। तहसीन भाई, लोकतंत्र होने का मतलब थोड़ी ना है कि आप देश को पटरी से उतार देंगे, अपने गठबंधन को पटरी से उतार देंगे।
कोई डिफरेंस नहीं है। मैं बताता हूं, देखिए गौरव भाई, मैं दस सेकंड में उसका जवाब देता हूं। ये गौरव भाई, मैं दस सेकंड में इसका जवाब देता हूं।
एक रैली तक नहीं हो पाई है साथ की, एक रैली होनी थी भोपाल में, वो भी कैंसिल हो गई।
मैं नहीं, वो अच्छी बात थी उन्होंने कैंसिल की, लेकिन मैं वो सही था, लेकिन मैं दस सेकंड में, नहीं सही बात था, सही फैसला था, लेकिन मैं दस सेकंड में बताता हूं कि क्यों आ, क्यों एक साथ हो गए।
अच्छी बात थी।
इस वक्त आ, शायद भाजपा के प्रवक्ता ने कहा होगा भारत दुनिया का चौथा सबसे बड़ा स्टॉक एक्सचेंज में मार्केट बन गया है, बिल्कुल सही, लेकिन सबसे ज्यादा बेरोजगारी अस्सी फीसद से ज्यादा ग्रेजुएट्स में आज भारत में, ये बिल्कुल सही है। सुनिए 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 सर, मुझे मत रोकिए, मैं दस सेकंड देश की बात करना चाहता हूं।
मुद्दा बेरोजगारी नहीं है तहसीन भाई, तहसीन पूनावाला, मुद्दा बेरोजगारी नहीं है, मुद्दा है इंडिया की कमजोरी।
मैं सर आपसे दस,
आप कह रहे हैं कि सब कुछ साथ होगा, कैसे साथ होगा?
हमारा मुद्दा है बेरोजगारी, इंडिया कमजोर नहीं, इंडिया कमजोर नहीं है।
हम अभी अभी अर्थव्यवस्था की मजबूती या कमजोरी पर विश्लेषण नहीं कर रहे हैं।
जो भाजपा ने भारत के लोगों को कमजोर किया,
Sanjay ji, Sanjay ji ये जो रीजनल पार्टियां हैं, आपसे अच्छा कौन बताएगा?
Correct sir, sir correct sir, मैं एक लाइन में बोल दूं,
ओके तहसीन पूनावाला, मैं आता हूं आपके पास। संजय जी आपसे अच्छा कौन बताएगा?
एक लाइन में, एक लाइन में बोल दूं,
मैं आता हूं तहसीन पूनावाला। संजय जी ये जो री...
नहीं, एक लाइन में, सिर्फ एक लाइन बताना चाहता।
अच्छा बोल दीजिए आप, एक लाइन बोल दीजिए, फिर रह जाएगी आपके मन में कसक, बोल दीजिए।
हम सबका एक ही लाइन, हमारे जो भी डिफरेंसेस है आर जे डी, सपा, टी एम सी में, हम सब एक चीज पे यूनाइटेड है कि भारत के यंगस्टर्स को उज्जवल भविष्य देना है। ये किस तरह से कम्युनिकेट करिए, ठीक है, इस वक्त इनका भविष्य, इस वक्त इनका भविष्य।
अरे तो भारत के यंगस्टर्स को कम्युनिकेट तब करेंगे जब सरकार में आएंगे। सरकार में आने के लिए गठबंधन मजबूत होना चाहिए। गठबंधन मजबूत तब होगा जब साथ होंगे। सारी तो बेसिक जो दिक्कत है यहीं पे है। संजय जी, इंडिया की जो रीजनल पार्टियां हैं ये सब Congress का वोट खाकर ही बड़ी हो रही हैं, तो क्या इन पार्टियों को यह लगता है कि Congress के साथ जाएंगे और हमारा वोट Congress की तरफ शिफ्ट हो गया तो एक बार फिर Congress उसी वोट को ले जाएगी? क्या यह बेसिक प्रॉब्लम दिखती है आपको इन पार्टियों और Congress के साथ आने में?
नहीं, तमाम तरह की दिक्कतें हैं, लेकिन मुझे लगता है ये बेसिक दिक्कत नहीं है।
हम्म
दिक्कत है नेचर ऑफ इलेक्टोरल कंपटीशन का। पंजाब की बात हुई और वेस्ट बंगाल की बात हो रही है। अगर आप पंजाब को देखें तो देखिए, सीटों का बंटवारा का दो आधार होता है, पिछला लोकसभा का चुनाव या पिछला विधानसभा का चुनाव। अब पंजाब की दिक्कत क्या है, पिछले लोकसभा चुनाव को देखें तो Congress ने आठ सीटें जीती थी और अगर पिछले विधानसभा चुनाव को देखें तो उसमें आम आदमी पार्टी का प्रदर्शन बहुत अच्छा था।
हम्म
अब सीटों के बंटवारे में Congress के लिए मुश्किल है कि वो आठ सीटों से कम पे क्लेम करे, क्योंकि उनके आठ सिटिंग एम पीज हैं।
हम्म
वहीं अगर आम आदमी की पार्टी की बात होती है, और यही दो पार्टी सबसे मजबूत पार्टियां हैं, तो अगर दो मजबूत पार्टियां हैं जिसको हम कहते हैं ओवरसाइज्ड कोएलिशन,
लेकिन संजय जी यू पी में तो अखिलेश इंडिया का नाम भी नहीं ले रहे, वो तो कह रहे हैं पी डी ए, उनकी क्या प्रॉब्लम है?
हाँ नहीं, मैं ये कह रहा हूं कि अलग अलग स्टेट में क्या दिक्कतें हैं सीटों के बंटवारे को लेके, तो मैंने बंगाल और आम और पंजाब का उदाहरण दिया। मुझे नहीं लगता है कि यू पी में कोई दिक्कत होनी चाहिए। यू पी में अगर कोई दिक्कत है तो शायद यही है कि Congress अपनी हैसियत से ज्यादा सीटों की डिमांड कर रही है जो अखिलेश यादव देने को तैयार नहीं है, या यूं कहें कि Congress कभी कभी यह भी कोशिश कर रही है कि वो बी एस पी के साथ हाथ मिलाने की कोशिश कर रही है।
ठीक है ठीक है,
शायद ये अड़चन होगी, इसी के कारण यू पी में सीटों का बंटवारा अभी तक संभव नहीं हो पाया है।
यानी समस्या तो सर फिर Congress के अंदर ही है, सबको समस्या Congress से ही है, पंजाब में भी, यू पी में भी, बंगाल में भी, और ये इतने बड़े सूबे हैं, दो तीनों को मिला ले तो एक सौ बीस एक सौ तीस से ज्यादा सीटें हो जाती हैं। खैर बहुत शुक्रिया आप सभी का, समय खत्म हो चुका है, माफी के साथ अब किसी को समय नहीं दे पाऊंगा। यहां पर अली में रुकना एक ब्रेक के लिए, लेकिन खबरें लगातार जारी रहेंगी और इंडिया पर नजर भी हमारी लगातार बनी रहेगी, हर खबर आपको रिपोर्ट करते रहेंगे।